नमस्कार, Nirman IAS के YOUTUBE चैनल में आपका स्वागत है। आज हम Audio Article के अंतर्गत चर्चा करेंगे data the burning fuel. B N Srikrishna समिति की सिफारिशों के आधार पर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT ministry की ओर से 2018 में पेश पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल के ड्राफ्ट में नागरिकों के पर्सनल डाटा की एक कॉपी भारत में स्टोर करने और क्रिटिकल पर्सनल डेटा के अनिवार्य रूप से भारत में ही रखने की बात की गई थी। हालांकि अब एक उच्च स्तरीय सरकारी समिति ने सलाह दी कि हर तरह के पर्सनल डाटा के बजाय केवल क्रिटिकल डेटा को ही भारत में स्टोर और प्रोसेस किया जाना चाहिए। हर तरह के पर्सनल डेटा की कॉपी देश में ही स्टोर करने की सिफारिश पर मल्टीनेशनल टेक कंपनियों ने लागत बढ़ने का हवाला देकर कई सवाल उठाए थे। पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल के ड्राफ्ट के अनुसार ऐसी हर जानकारी पर्सनल डेटा है जिससे किसी व्यक्ति को प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से पहचाना जा सके। इसे सेंसिटिव और क्रिटिकल पर्सनल डेटा में बांटा गया था। सेंसिटिव पर्सनल डाटा के दायरे में password, financial data, health data, sexual orientation, biometric data, जातिगत और धार्मिक जुड़ाव आदि हैं। हालांकि क्रिटिकल पर्सनल डेटा की परिभाषा अभी स्पष्टता नहीं बनाई गई है। पीएमओ की ओर से बुलाई गई संबंधित विभागों की बैठक में यह मुद्दा उठा था कि प्रस्तावित बिल में पब्लिक डेटा के एनिमाइजेशन के बारे में प्रावधान नहीं है और इस पर विस्तार से चर्चा की जरूरत है। जब डेटा को इस तरह बदल दिया जाए कि उसे सार्वजनिक करने से किसी की निजी पहचान का खुलासा न हो सके तो उसे एनिमाइज डाटा कहा जाता है। डी एनिमाइजेशन के खतरे को इस उदाहरण से समझा जा सकता है कि किसी अस्पताल के पब्लिक डेटा को डिकोड कर मेडिकल हिस्ट्री के आधार पर किसी को ब्लैकमेल किया जा सकता है। आर्थिक समीक्षा 2018-19 में सरकार ने सार्वजनिक हित में पब्लिक डेटा के उपयोग पर बल दिया है। विभिन्न सरकारी विभागों के पास मौजूद डेटा की सुरक्षा का महत्व आंध्र प्रदेश में पिछले साल सामने आए मामले से समझा जा सकता है, जब वहां के महिला एवं बाल कल्याण विभाग की वेबसाइट पर 4.8 लाख गर्भवती महिलाओं के आधार नंबर सार्वजनिक हो गए थे। भारत में करीब 2.71 अरब डॉलर की एनालिटिक्स, डेटा साइंस और बिग डेटा इंडस्ट्री होने के अनुमान को देखते हुए डेटा प्राइवेसी पर उसी संतुलन की जरूरत है जिसका जिक्र जस्टिस श्रीकृष्ण ने यह कहते हुए किया था कि नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करनी होगी, राज्य यानी सरकार की जिम्मेदारी स्पष्ट करनी होगी, लेकिन उद्योग एवं व्यापार पर विपरीत असर न पड़े। कंज्यूमर डेटा सुरक्षा और चुनौती।
हाल ही में तकनीकी क्षेत्र की एक प्रमुख कंपनी की ओर से जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि जुलाई 2018 से अप्रैल 2019 के बीच भारतीय कंपनियों के डेटा चोरी होने से इन कंपनियों को 12 करोड़ से ज़्यादा का नुकसान उठाना पड़ा है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि भारत से डेटा चोरी होने से कंपनियों को भारी नुकसान हो रहा है और इनका घाटा लगातार बढ़ता जा रहा है। दुनिया के कई विकासशील देशों में डेटा सुरक्षा एवं डेटा स्थानीकरण के मुद्दे पर नए कानून बनाए जाने की तैयारी हो रही है। पिछले दिनों टिकटॉक के एक स्वामित्व वाली चीन स्थित कंपनी ने भारत में एक डेटा केंद्र खोलने का फैसला किया है, जो देश में किसी विदेशी कंपनी का भारत में इस तरह का पहला कदम है। जापान के शहर ओसाका में जी ट्वेंटी सम्मेलन के दौरान डेटा स्थानीकरण और डेटा सुरक्षा पर अपना रुख साफ करते हुए भारत ने कहा कि डेटा कच्चे तेल की तरह एक ऐसी संपत्ति है जिस पर विकासशील देशों के हितों का ध्यान रखा जाना जरूरी है। साथ ही डेटा पर डब्ल्यूटीओ के नियमों के अनुरूप बातचीत की जानी चाहिए। वस्तुतः डेटा स्थानीकरण किसी भी देश के नागरिकों और उपभोक्ताओं से संबंधित डेटा को उसी देश की सीमाओं के भीतर संग्रहित करने की प्रक्रिया है। इससे उस देश की सरकार का डेटा पर बेहतर नियंत्रण रहता है और डेटा दुरुपयोग भी रुकता है। भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी दिशा निर्देश में स्पष्ट किया गया है कि भारतीय उपभोक्ताओं के लेन देन के डेटा को भारत में ही रखा जाएगा। यदि भारत से संबंधित उपभोक्ताओं के भुगतान की प्रक्रिया विदेश में होती है तो वहां उससे संबंधित डेटा को एक कारोबारी 24 घंटे के भीतर भारत भेजा जाना जरूरी होगा, ताकि भारतीय से संबंधित लेन देन के डेटा को केवल भारत में ही रखा जा सके। वस्तुतः नई वैश्विक आर्थिक व्यवस्था के तहत भविष्य में डिजिटल कारोबार तेजी से बढ़ेगा और जिस देश के पास जितना ज़्यादा डेटा संरक्षित होगा वह देश आर्थिक रूप से उतना ही मजबूत होगा। जापान के शहर फुकुओका में आयोजित जी ट्वेंटी देशों के वित्त मंत्रियों और दुनिया के शीर्ष वित्तीय नीति निर्माताओं की शिखर बैठक में डिजिटल वैश्विक उद्योग कारोबार पर डिजिटल कर लगाने को लेकर आम सहमति बनी। दुनिया के अधिकांश देश डिजिटल कारोबार करने वाले उद्यमों और डिजिटल टैक्स लगाने का समर्थन कर रहे हैं, लेकिन अमेरिका सहित दुनिया के कुछ विकसित देशों की प्रमुख डिजिटल कंपनियां इस नए प्रस्ताव के खिलाफ हैं। विकासशील देशों ने बड़े पैमाने पर डिजिटल कारोबार करने वाली बहुराष्ट्रीय कंपनियां कर बचाने के लिए अपने वास्तविक कारोबार का एक बड़ा हिस्सा कम कर लगाने वाले देशों में हस्तांतरित करती हैं, जिससे उन देशों को राजस्व की भारी हानि होती है जहां वास्तविक कारोबार किया जाता है। इसलिए जी ट्वेंटी देशों के वित्त मंत्रियों द्वारा पारित प्रस्ताव या तो ऐसे अर्जित लाभ पर एक साझा न्यूनतम टैक्स लागू कर सकता है या फिर ऐसी अंतर्राष्ट्रीय सहमति बनाई जा सकती है जिससे ऐसे अर्जित लाभ पर उन देशों पर कर लगेगा जहां वास्तविक राजस्व प्राप्त हुई।
वैश्विक डिजिटल कारोबार पर एक उपयुक्त कर लगाने से भारत और दक्षिण अफ्रीका जैसे कई विकासशील देशों को फायदा मिलेगा। भारत में डेटा सुरक्षा और डेटा स्थानीयकरण से जहां अर्थव्यवस्था को फायदा होगा, वहीं उपभोक्ताओं को भी इसका लाभ मिलेगा। साथ ही साथ रोजगार के मौके भी बढ़ेंगे। दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती हुई भारतीय अर्थव्यवस्था में बहुराष्ट्रीय कंपनियां तेजी से डिजिटल कारोबार बढ़ा रही हैं। हाल ही में एक रिपोर्ट आई जिसका शीर्षक था digital India technology to transform a connected nation में यह तथ्य उभर कर सामने आया कि भारत डिजिटलीकरण और बहुराष्ट्रीय कंपनियों के माध्यम से डिजिटल कारोबार की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है। भारत में इंटरनेट उपभोक्ताओं की संख्या देश की आधी आबादी के करीब हो गई है और इस परिप्रेक्ष्य में भारत दुनिया में अब चीन के बाद दूसरे स्थान पर आ चुका है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2014 के बाद 36 करोड़ जनधन खाते खुले हैं और 25 करोड़ रुपए कार्ड जारी हुए। पिछले पाँच साल में मोबाइल बैंकिंग से लेन देन में पैंसठ गुना बढ़ा है। खासतौर से जीएसटी के कारण भारत में डिजिटल क्रांति और तेज हुई है। जीएसटी लागू होने के बाद एक करोड़ औद्योगिक एवं कारोबार इकाइयां कर भुगतान के लिए डिजिटल माध्यम का उपयोग कर रही हैं। भारतीय मध्यम वर्ग की ताकत पर भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया की छठी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है। ऐसे में बढ़ते हुए वैश्विक डिजिटल कारोबार का लाभ भारतीय अर्थव्यवस्था को और आगे बढ़ा सकेगा। जिस प्रकार से फ्रांस ने अमेरिकी सरकार के भारी विरोध के बावजूद गूगल, फेसबुक, एप्पल और अमेजॉन जैसी कंपनियों पर डिजिटल कर लगाए हैं, उसी प्रकार भारत को भी भारतीय उपभोक्ताओं का डेटा इस्तेमाल करने वाली बहुराष्ट्रीय कंपनियों पर डिजिटल कर लगाने के बारे में विचार करना होगा। तभी डेटा स्थानीयकरण भविष्य में भारत के लिए कच्चे तेल के भंडार की तरह उपयोगी होगा और भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने में प्रभावी योगदान भी दे पाएगा। आइए जानते हैं कि डाटा माइनिंग क्या होता है। डेटा माइनिंग का अर्थ बड़े डाटाबेस से डेटा को उपयोग लायक बनाने हेतु आसान तरीके से वर्गीकृत करना है। जब डेटा काफ़ी ज़्यादा होता है तो उसे संभालना और उसका उपयोग करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ऐसे डाटा को ऑर्गेनाइज करना ही डेटा माइनिंग कहलाता है। डेटा माइनिंग के लिए मैथमेटिकल एल्गोरिथम का प्रयोग किया जाता है। डेटा माइनिंग जहां सामाजिक सहायता, सुरक्षा और पर्यावरण, स्वास्थ्य इत्यादि क्षेत्रों के साथ artificial intelligence, machine learning, big data, Hadoop, cloud computing में उपयोग किया जा सकता है, वहीं इसका उपयोग सामाजिक आर्थिक शोषण का भी कारण हो सकता है। आधार बनाम NPR. Registrar general of India हाल ही में संशोधित किए गए नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर में शामिल करने के लिए लोगों के बायोमेट्रिक्स की पुष्टि का निवेदन unique identification authority of India को कर सकते हैं। इससे एनपीआर के लिए दोबारा बायोमेट्रिक डेटा जुटाने की जरूरत नहीं होगी।
होम मिनिस्ट्री के अनुसार इससे इस बहस का भी अंत हो जाएगा कि कौन सी एजेंसी बायोमेट्रिक्स जुटा सकती है। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया और सेंसर कमिश्नर की ओर से जारी नोटिफिकेशन में कहा गया था कि असम को छोड़कर पूरे देश में एनपीआर पर काम होगा। नोटिफिकेशन के अनुसार केंद्र सरकार ने पॉपुलेशन रजिस्टर तैयार एवं अपडेट करने का फैसला किया है और इसके लिए असम को छोड़कर पूरे देश में घरों में जाकर आंकड़े एकत्र करने का काम 1 अप्रैल 2020 से 30 सितंबर 2020 के बीच किया जाएगा। 2016 में आधार एक्ट के तहत यूआईडीएआई को एक स्टैचुरी अथॉरिटी बनाया गया था। इस वर्ष 24 जून तक देश के लगभग 123 करोड़ निवासियों को आधार कार्ड जारी हो चुके हैं। एनपीआर में बायोमेट्रिक्स के अलावा कुछ अन्य डेमोग्राफिक आंकड़े भी होंगे। होम मिनिस्ट्री के अनुसार सब्सिडी के वितरण के लिए एनपीआर अधिक प्रभावी होगा क्योंकि इसमें एक घर के लिए प्रत्येक व्यक्ति से जुड़ा डेटा है। एनपीआर को स्थानीय, उपजिला, जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर तैयार किया जा रहा है। एनपीआर डेटाबेस में डेमोग्राफिक डेटा के साथ ही बायोमेट्रिक विवरण भी शामिल होंगे। इसमें डेमोग्राफिक जानकारी की पंद्रह कैटेगरी होंगी, जबकि बायोमेट्रिक विवरण यूआईडीएआई के साथ समझौते के तहत लिए जाएंगे। आइए जान लेते हैं कि इस संदर्भ में मुख्य परीक्षा प्रश्न क्या हो सकता है। विश्व का भविष्य आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग और बिग डेटा का है। अतः डेटा पर नियंत्रण ही भविष्य में ताकतवर और कमजोर राष्ट्र को प्रदर्शित करेगा। उपर्युक्त कथन के संदर्भ में भारत के डेटा संबंधी लक्ष्यों और चुनौतियों का विश्लेषण कीजिए। हमें उम्मीद है कि हमारा यह प्रयास आपकी विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में मददगार साबित होगा। हम भविष्य में भी इस प्रकार के टॉपिक आपके लिए लाते रहेंगे। Nirman IAS के YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब व लाइक करना न भूलें। धन्यवाद।